नमस्का दूस्तू स्वावात है आपका हमारे चनल पीके गुरुजी में आज के अपने इस वीडियो में हम एक मैत का प्रिशन डिसकस करेंगे तो जिस प्रिशनी की हम बात करेंगे उसको पहले देख लेते हैं तो प्रिशन हमारा क्या है प्रिशन है कि यदि RS 450 तीन साल की अवधी में साधान ब्याज पर 504 रुपे हो जाते हैं तो है बताईए कि RS 650 दो बजश छे माहे में कितने रुपे हो जाएंगे जबकि दोनों इस्तिती में दर समान है ठीक है उसने कहा है कि दोनों कंडिशन में दर क्या है वह समान है पहले मूल दन कितना दिया है पहली इस्तिती में मूल दन है 450 टाइम है तीन बर्स और इमाउंट कितना हो जाता है 504 रुपे ठीक है इससे अगर हम सिंपल इंटेस्ट केल्कुलेट करना चाहें तो ए मेंसे पी को माइनस कर देते हैं 504 में से 450 रुपे जाएंगे तो कितना निकल के आ जाएगा 54 रुपे हमारा तीन बर्स अब इसको कट कर देंगे 0 से 0 तो कट जाएगा यहां पर 9 से काटेंगे 6 बार जाएगा यहां 5 बार जाएगा 5 से काटेंगे 5 दूना 10 तीन से काटेंगे 3 दूना 6 तो रेट कितना आ जाएगा रेट आ जाएगा चार पिसत ठीक है अब उसने कहा है कि दोनों इस्तितियों में रेट समान रखना है अब मूलधन कितना हो गया 650 यह क्या है सेकेंड इस्तिती है ठीक है रेट तो वही रहना है चार पिसत और टाइम यहां पर हो गया है दो बार्स छह माँए दो बार्स छह माँए यहने कि ढ़ाई साल 2 सही एक बटे दो इसको सॉल्व करेंगे दो दूनों चार वेक पांच बटे दो बार्स ठीक है अब हमें इसमें क्या निकालना है कितने रुपे हो जाएंगे पहले तो हम सिंपल इंट्रेस्ट कैलकुलेट करत ताइम है पांच बटा दो अब इसको सोल्व करेंगे जीरो से जीरो कर जाएगा पांच से काट देंगे पांच दूना दस दूना चार दो एकम दो सिंपल एंटेस निकल के कितना आया 65 रुपे अब हमें एमांट निकालना है तो एमांट के लिए पी पिलस एसाई कर देते हैं पी है 650 ऐसा ही निकला 65 तो इमांट निकल के कितना आजाएगा यहां हो जाएगा पांच खे नाओने वीडियो देखने के लिए जोड़े रहिए आपके अपने चनल पीके गुरू जी के साथ नमस्कार